नमस्कार, मैं प्रिया, आपका स्वागत है Bihari news में। चलिए जानते हैं Bihar की अब तक की बड़ी खबरों को। Start-up India में Bihar बना लीडर। Bihar के सभी युवाओं के लिए अच्छी खबर आई है, खासकर उन युवाओं के लिए जिन्होंने अपना बिजनेस शुरू करने पर विचार विमर्श करना शुरू कर दिया है। उद्योग क्षेत्र में नवाचार में मामले में Bihar पूरे देश में अव्वल रहा है। Start-up India की तरफ से साल 2019 के उद्योग से जुड़े विभिन्न क्षेत्रों में राज्यों की पूरी सूची केंद्र सरकार की तरफ से जारी कर दी गई है, जिसमें बिहारी युवाओं ने एक बार फिर यह साबित किया है कि बेहतरीन विचारों के मामले में उनका कोई मुकाबला नहीं है। केंद्र सरकार ने सात अलग अलग कैटेगरी में सूची जारी की है, जिसमें नवाचार यानी innovation leader तैयार करने के मामले में Bihar पहले पायदान पर रहा है, दूसरा नाम केरल और तीसरा नाम महाराष्ट्र का है। खास बात यह है कि देश के व्यावसायिक राजधानी मुंबई वाले राज्य महाराष्ट्र सूची में Bihar से दो पायदान नीचे है। Bihar के पांच जिलों में खुलेंगे कौशल विकास केंद्र। Bihar के पांच जिलों में कौशल विकास केंद्र खोलने की तैयारी की जा रही है, जिसमें लखीसराय, नवादा, गया, सीतामढ़ी और पूर्णिया का नाम शामिल है। मिली जानकारी के अनुसार इन जिलों में कौशल विकास हेतु भारत सरकार के संकल्प योजना के तहत तैयारी की जा रही है, जिसमें जिला अधिकारी को 10 करोड़ दिए जाएंगे। श्रम संसाधन विभाग मंत्री विजय कुमार सिन्हा ने नियोजन के काम की समीक्षा कर ली है, जिसके तहत उन्होंने बताया है कि कौशल विकास केंद्र खुलने से जिलों में युवक युवतियों का कौशल बंधन कराकर रोजगार और स्वरोजगार का अवसर मुहैया करवाया जाएगा। इसके साथ ही इसी साल महिला ITI Khagaria, ITI Patna city, ITI Belsand के भवन निर्माण हेतु प्रशासनिक मंजूरी भी मुहैया करवा दी गई है। राजद से अलविदा कहने वाले Raghuvansh Prasad सिंह ने फिर लिखी चिट्ठी। राजद से अलविदा कह चुके Raghuvansh Prasad सिंह ने एक बार फिर से अपना भावुक पत्र जारी किया है, जिसके तहत उन्होंने अपनी परेशानी का जिक्र करते हुए लिखा कि वर्तमान में राजनीति में इतनी गिरावट आ गई है जिससे लोकतंत्र परेशानी में है। महात्मा गांधी, बाबू जयप्रकाश, डॉक्टर लोहिया, बाबा साहेब और जननायक Karpoori thakur के नाम और विचारधारा पर लाखों लोग लगे रहे, कठिनाइयां सही लेकिन डगमग नहीं हुए। लेकिन अब समाजवाद की तरह सामंतवाद, जातिवाद, वंशवाद, परिवारवाद, संप्रदायवाद आ गया है। यह सभी उतनी ही बुराइयां हैं जिनके खिलाफ समाजवाद का जन्म हुआ था। अब इन पांच महान पुरुषों की जगह एक ही परिवार के पांच लोगों की फोटो छपने लगी है। पद हो जाने से धन कमाना और धन कमाकर राज्य लाभ का पद खोजना राजनीति की परिभाषा के अनुसार इन सभी बुराइयों से सामना करना है। Patna की छह विधानसभा क्षेत्रों में होगी अर्धसैनिक बलों की तैनाती। आगामी विधानसभा चुनाव को लेकर तैयारियों का सिलसिला लगातार जारी है। इसी क्रम में चुनाव आयोग समय समय पर जारी किए गए नियमों में बदलाव कर रहा है। इसी क्रम में Patna जिले के चौदह विधानसभा क्षेत्रों में छह ऐसे विधानसभा क्षेत्रों को चिन्हित किया गया है, जिसमें प्रशासन ने संवेदनशील की श्रेणी में रखा है। इसलिए इन विधानसभा क्षेत्रों में संवेदनशील इलाकों के मद्देनजर अर्धसैनिक बलों की तैनाती की जाएगी, ताकि चुनाव के समय शांतिपूर्ण और निष्पक्ष तरीके से चुनाव का आयोजन करवाया जा सके। Patna जिले के लगभग डेढ़ सौ कंपनियों की डिमांड की गई है। पिछले लोकसभा चुनाव की तुलना में इस बार मतदान केंद्रों की संख्या बढ़ाई गई है, इसलिए पुलिस बल भी अधिक लगेंगे। इसके साथ ही विधानसभा क्षेत्र को संवेदनशील की श्रेणी में रखा गया है, जिसमें मसौढ़ी, पालीगंज, तारापुर, मनेर, बाढ़ और मोकामा का नाम शामिल है।
Bihar के कई जिलों में भारी बारिश की जताई गई संभावना। मौसम विभाग ने हाल ही में Bihar के कई जिलों के लिए पूर्वानुमान जारी किया है, जिसके तहत कई जिलों में भारी बारिश की संभावना जताई गई है। इतना ही नहीं, जिन जिलों में आकाशीय बिजली गिरने की आशंका भी जताई गई है। मिली जानकारी के अनुसार Bihar के ऊपर से गुजर रही मानसूनी बारिश के लिए अक्षीय रेखा बनते देखी जा रही है। मौसम विभाग से Bihar के लिए सतर्कता जारी कर दी है। अगले 48 घंटे में गंगा के मैदानी भागों और तराई के जिलों में भारी बारिश होने की संभावना जताई गई है। साथ ही यह भी आशंका जताई गई है कि कुछ जगह पर आकाशीय बिजली भी गिर सकती है। आपको बता दें, अब तक प्रदेश में इस बार उम्मीद से ज्यादा बारिश हुई है। बारिश के कारण कुछ जिले बाढ़ से भी प्रभावित है। नीट परीक्षार्थियों की सुविधा के लिए चलाई जाएगी स्पेशल ट्रेन। NEET 2020 की परीक्षा तेरह सितंबर को आयोजित होने वाली है, जो कि Patna के एक सौ चौरासी केंद्रों पर आयोजित होगी। इस परीक्षा में लगभग बहत्तर हजार परीक्षार्थी भाग लेने वाले हैं। अभ्यर्थियों की सुविधा के लिए चलाई जा रही यह परीक्षा चौदह सेंटरों पर परिचालित की जाएगी। नीट के परीक्षा का आयोजन तेरह सितंबर को करवाया जाना और इसी के लिए ट्रेन के परिचालन की अनुमति दे दी गई है ताकि छात्र समय पर अपनी परीक्षा केंद्र पर पहुंच सके, जिसके तहत डाउन Patna कटिहार इंटरसिटी साढ़े छह बजे, डाउन Patna सहरसा इंटरसिटी साढ़े छह बजे, Patna भभुआ इंटरसिटी साढ़े छह बजे, पाटलिपुत्र हाजीपुर मुजफ्फरपुर जयनगर इंटरसिटी साढ़े छह बजे परिचालन करवाई जाएगी, जिसमें परीक्षा में छात्र आसानी से शामिल हो सकेंगे। Patna AIIMS में कोविड नाइन्टीन वैक्सीन का दिया गया दूसरा डोज। Patna AIIMS में कोविड नाइन्टीन वैक्सीन का ट्रायल पूरा हो चुका है, जिसके तहत बीते दिनों राजधानी Patna के दूसरे चरण शुरू हो चुका है, जिसके तहत शुक्रवार को कई लोगों को वैक्सीन का दूसरा डोज दिया गया है। वैक्सीन देने में पहले गुरुवार को सभी का स्वास्थ्य परीक्षण किया जा चुका था, जिसके बाद शुक्रवार को सभी को डॉक्टर की निगरानी में अपने देश में विकसित कोवैक्सीन का टीका दिया गया है। भारत में बनाए गए इस टीके को भारत बायोटेक और आईसीएमआर द्वारा विकसित किया गया है। पूरे देश में इस टीके का दूसरा चरण का ट्रायल चल रहा है। Patna AIIMS सहित देश के तेरह प्रतिष्ठान संस्थान में इसका ट्रायल चल रहा है। Patna AIIMS में इसके पहले डोज का परीक्षण सफल रहा है। किसी भी वॉलंटियर में कोई भी साइड इफेक्ट नहीं देखा गया। अगले दस दिनों में Bihar के लिए सोलह हजार करोड़ की परियोजना शुरू करेंगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। Bihar वासियों के लिए आने वाले दस दिन काफी खास होने वाले हैं, क्योंकि इन दस दिनों में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी Bihar वासियों के लिए नई सौगात पेश करेंगे, जिसके तहत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी चुनावी राज्यों में विभिन्न विकास परियोजनाओं की शुरुआत करेंगे। आधिकारिक सूत्रों की माने तो सोलह हजार करोड़ रुपए से ज्यादा की विभिन्न विकास योजनाओं की शुरुआत होने वाली है। विकास की विभिन्न परियोजनाओं से आधारभूत संरचना बेहतर होगी और Bihar के लोगों को भी काफी फायदा होगा। इन परियोजनाओं में LPG pipeline, LPG bottling plant, Namami Gange के तहत सीवेज निस्तारण संयंत्र, जलापूर्ति योजना, नदी के तटों का विकास करने की परियोजना, नई रेलवे लाइन से रेलवे पुल, विभिन्न खंडों का विद्युतीकरण और राजमार्ग और पुलों के निर्माण से संबंधित योजना का उद्घाटन और शिलान्यास होने वाला है। शिक्षा विभाग ने Bihar के तीन दशमलव पाँच लाख शिक्षकों का यूनिवर्सल खाता करने का किया ऐलान। पंचायती राज संस्थान और नगर निकाय के अंतर्गत कार्यरत राज्य के साढ़े तीन लाख शिक्षकों और पुस्तकालय अध्यक्षों को जल्द ही यूनिवर्सल अकाउंट नंबर दिया जाएगा, जिसकी घोषणा शिक्षा विभाग की तरफ से कर दी गई है। शिक्षा विभाग की तरफ से साझा की गई जानकारी के अनुसार सभी शिक्षकों और पुस्तकालय अध्यक्षों को कर्मचारी भविष्य निधि के आच्छादित करने के लिए यह खाता खोला जा रहा है। शिक्षा विभाग के माध्यमिक शिक्षा निदेशक गिरिवर दयाल सिंह ने सभी जिला शिक्षा पदाधिकारियों को निर्देश दिया है कि यूनिवर्सल अकाउंट नंबर खोलने के लिए शिक्षकों और पुस्तकालयाध्यक्षों का पूर्ण विवरण दिया जाए। आपको बता दें, पंचायती राज संस्थान एवं नगर निकाय के अंतर्गत कार्यरत राज्य के साढ़े तीन लाख शिक्षकों का और पुस्तकालयाध्यक्षों को एक सितंबर 2020 के प्रभाव से आईपीएस स्कीम लागू कर दिया गया है। स्वामी अग्निवेश के गुजरने पर राज्यपाल Fagu Chauhan और मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने जताया शोक। राज्यपाल Fagu Chauhan और मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने बीते दिन जाने माने राजनीतिक और सामाजिक चिंतक स्वामी अग्निवेश के गुजर जाने पर शोक संवेदना व्यक्त की है। सिर्फ Nitish Kumar और Fagu Chauhan ही नहीं बल्कि तमाम लोगों ने स्वामी अग्निवेश के दुनिया को अलविदा कहने से समाज के लिए अपूर्णीय क्षति बताया है। अपनी संवेदना प्रकट करते हुए राज्यपाल Fagu Chauhan ने कहा कि आर्य समाज संत एवं प्रसिद्ध सामाजिक चिंतन और सुधारक स्वामी अग्निवेश के दुनिया को अलविदा कहने से भारतीय सामाजिक और सांस्कृतिक जगत को अपूर्णीय क्षति हुई है। वहीं मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने अपनी शोक संवेदना व्यक्त करते हुए कहा कि उनके दुनिया को अलविदा कहने से देश के एक राजनीतिक और सामाजिक चिंतक खो दिया है। आज से Patna की गलियों में तेज हुई सफाई। नगर निगम कर्मियों के काम बंद करने के बाद Patna की गलियों में जगह जगह पर कचरे का अंबार नजर आ रहा था। वहीं अब हाईकोर्ट के आदेश के बाद सभी सफाई कर्मी वापस से काम पर लौट आए हैं और कचरा उठाने की मुहिम जोर शोर से सुबह से ही शुरू कर चुके हैं। हालांकि शुक्रवार रात से कुछ जगहों पर कचरा उठा लिया गया था, मगर कर्मचारी नेताओं ने साफ तौर पर कहा था कि हमारी मुहिम समाप्त नहीं हुई है। हाईकोर्ट के आदेश का सम्मान करते हुए हमने काम पर लौटने का निर्णय लिया है। आपको बता दें, गुरुवार को निगम के कई कर्मचारी विरोध पर चले गए थे, जिससे राजधानी में कूड़ा उठाने की प्रक्रिया पूरी तरीके से रुक गई थी। पिछले कुछ दिनों से चल रहे इस विरोध में तकरीबन 1700 मीट्रिक टन कूड़ा राजधानी की सड़कों पर देखा गया, जिसके कारण कोविड 19 से परेशानी के बीच अन्य तरह की बीमारी फैलने की आशंका भी उत्पन्न हो गई। Tariq Anwar को बनाया गया कांग्रेस वर्किंग कमेटी का सदस्य। Bihar विधानसभा चुनाव से पहले कांग्रेस ने वर्किंग कमेटी का गठन कर दिया है। वर्किंग कमेटी के गठन के बाद Bihar के Tariq Anwar को इसमें जगह देते हुए उन्हें सदस्य नियुक्त किया गया है। वहीं केरल और लक्षद्वीप का प्रभारी भी Tariq Anwar को बनाया गया है। इसके अलावा पूर्व लोकसभा अध्यक्ष मीरा कुमार को वर्किंग कमेटी की स्थायी आमंत्रित सदस्य नियुक्त कर दिया गया है। राज्यसभा सदस्य शक्ति सिंह गोहिल को Bihar और दिल्ली का प्रभार यथावत सौंप दिया गया है। वहीं दूसरी तरफ गुलाम नबी आजाद समेत कई लोगों से महासचिव के पद को छीन लिया गया है। मोतीलाल वोरा, अंबिका सोनी, मल्लिकार्जुन खड़गे को भी महासचिव पद से मुक्त कर दिया गया है। वहीं अनुग्रह नारायण सिंह, आशा कुमारी, गौरव गोगोई और डॉक्टर रामचंद्र कुटिया को इंचार्ज के पद से मुक्त कर दिया गया है। इन्हें नई जिम्मेदारी सौंपी गई है। Bihar, झारखंड, यूपी के 18 जिलों को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की नई योजना से मिलेगा सीधा लाभ। नरेंद्र मोदी 13 सितंबर को Bihar में 709 करोड़ की एलपीजी बॉटलिंग प्लांट और गैस पाइपलाइन परियोजना का उद्घाटन करने वाले हैं, जिसकी जानकारी इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन के कार्यकारी निदेशक और स्टेट हेड विभास कुमार ने दे दी है। जानकारी के अनुसार पाइपलाइन मुजफ्फरपुर एलपीजी पाइपलाइन परियोजना के तहत चंपारण के हरसिद्धि से एचपीसीएल प्लांट के साथ दुर्गापुर बांका क्षेत्र में इंडियन ऑयल के बांका एलपीजी प्लांट के अलावा छह करोड़ रुपए के एक सौ तिरानवे किलोमीटर लंबे दुर्गापुर बांध का पाइपलाइन खंड को राष्ट्र के समर्पित किया गया है। इसके साथ ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की इस नई योजना से Bihar, झारखंड और यूपी के 18 जिलों में उपभोक्ता को प्रत्यक्ष लाभ मिलेगा।
आईपीएल की शुरुआत से पहले ही बदले अंदाज में नजर आए महेंद्र सिंह धोनी। आईपीएल का आयोजन जल्द ही होने वाला है। वहीं आईपीएल के शुरू होने से पहले भारतीय टीम के पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी नए अंदाज में नजर आए हैं, जिसका खुलासा हाल ही में एक फोटोशूट के बाद हुआ है। इस फोटोशूट में महेंद्र सिंह धोनी के साथ केदार जाधव के अलावा रविंद्र जडेजा भी नजर आए हैं। सीएसके ने हाल ही में एक और तस्वीर इसको साथ शेयर किया है, जिसमें धोनी और जडेजा और दूरी दूरी में बनाकर बैठे नजर आ रहे हैं। वहीं कैमरामैन और मेकअप मैन सभी पीपीई किट पहने हुए नजर आ रहे हैं। हालांकि महेंद्र सिंह धोनी के नए अंदाज की तस्वीर तेजी से सोशल मीडिया पर शेयर हो रही है। वहीं आईपीएल के आयोजन को लेकर मैदान के साथ साथ इनकी ऑफ फील्ड तैयारी भी जोर शोर से जारी है। देश में कोविड 19 प्रभावितों की संख्या पहुंची छियालीस लाख के पार। देश में कोविड 19 प्रभावितों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। स्वास्थ्य मंत्रालय की तरफ से साझा की गई जानकारी के अनुसार बीते 24 घंटे में कुल मिलाकर रिकॉर्ड तोड़ संतानवे हजार पाँच सौ सत्तर नए मरीजों की पुष्टि की गई है, जिसके बाद भारत में प्रभावितों की संख्या छियालीस लाख उनसठ हजार नौ सौ चौरासी पर पहुंच गई है। वहीं बीते 24 घंटे में कुल मिलाकर 1201 लोगों की जान जा चुकी है, जिसके बाद जान गंवाने वाले व्यक्तियों की संख्या सतहत्तर हजार चार सौ बहत्तर पर पहुंच गई है। हालांकि दूसरी तरफ कोविड 19 से ठीक होने वाले मरीजों की संख्या भी लगातार बढ़ती जा रही है। स्वास्थ्य मंत्रालय की तरफ से साझा की गई जानकारी के अनुसार अब तक छत्तीस लाख चौबीस हजार एक सौ छियानवे मरीज ठीक हो चुके हैं, यानी कि रिकवरी दर बढ़कर सतहत्तर दशमलव सात सात प्रतिशत पर पहुंच गई है। वहीं अब तक कुल मिलाकर पांच करोड़ इक्यावन लाख नवासी हजार दो सौ छब्बीस सैंपल की जाँच की जा चुकी है। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार नीट परीक्षार्थियों के लिए ट्रेन की सुविधा मुहैया करवाना कितना मददगार साबित होगा? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। Bihar की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।